की बात कर रहे हैं degree to minute, minute to degree आपने अभी समझा है, ठीक है। तो मिनट टू डिग्री बनाने के लिए आप देखो यहाँ पर ये क्या है कम और ये क्या है ज्यादा। कैसे ज्यादा? डिग्री 360 है, मिनट ये है। तो कम से ज्यादा के लिए दो ही तरीके होते हैं, या तो स्क्वायर क्यूब या मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हुआ है 6। अब डिग्री देखो कितना है 360, मिनट कितने होते हैं इस पूरे सर्कल में 360 डिग्री होता है, और मिनट कितने होते हैं 60। तो 360 डिग्री में अगर देखा जाए तो 60 मिनट है। तो अब मुझे बताइए कम से ज्यादा जा रहे हैं या ज्यादा से कम? तो आपको साफ-साफ नजर आ रहा होगा कि डिग्री से मिनट जाते हुए आपको ज्यादा से कम में जाना पड़ता है। तो कभी भी किसी भी चीज को अगर हम कम करते हैं तो वहां पर उससे भाग करना पड़ता है, और यहाँ पर भाग कर रहे हैं 6 से, ठीक है। तो 6 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाए, तो 360 डिग्री में अगर 6 से डिवाइड किया जाए तो ये आ जाएगा आपका 60 मिनट। अब थोड़ा सा और मैं आगे बात करूं यहाँ पर, जैसे अगर मान लीजिए बात कर ली जाए यहाँ पर, अगर हम ले ले 6 डिग्री, तो 6 डिग्री में कितने मिनट? 1 मिनट। अगर हम बात कर ले यहाँ पर आपका 30 डिग्री, 30 डिग्री में कितने मिनट? 5 मिनट। कैसे आ रहे हैं? 6 से डिवाइड करके, यहाँ से यहाँ तक ये दिख रहा है ना आपको, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये जो है ये 5 मिनट है, और 5 मिनट के हिस्से में 30 डिग्री आता है। देखिए 6, 6 12, 6 18, 6 चौक 24 और 6 पंजे 30 यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसे ही ये आ जाता है। और 90 डिग्री के हिस्से में कितने से डिवाइड करोगे? 6 से डिवाइड करोगे, कितना आ जाएगा? 15 मिनट। तो यहाँ से आपका एक फॉर्मूला बन जाएगा theta equal to minute equal into six, और मिनट अगर आपको निकालने हैं तो थीटा को डिवाइड करना पड़ेगा 6 से। अब ये तो हो गया एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला, लेकिन अब आप दूसरा तरीका याद रखना। देखो भाई, डिग्री से आपको मिनट चाहिए और मिनट से डिग्री, तो थीटा होता है 360, सबको पता है इस सर्कल के अकॉर्डिंग, और मिनट होता है 60। तो अगर मिनट चाहिए तो कम की तरफ जा रहे हैं तो 6 से डिवाइड करना है, और ज्यादा की तरफ जा रहे हैं तो 6 से गुणा करना है। मतलब थीटा चाहिए तो 6 से गुणा करो, मिनट चाहिए तो अब आप 6 से भाग कर दीजिए। याद रखें मिनट मतलब कम 60 मिनट है एक सर्कल में, तो आप 6 की तरफ, 60 की तरफ जा रहे हो तो आप कितने क्या करोगे, 6 से डिवाइड, और अगर ज्यादा की तरफ जा रहा है तो 6 से क्या कर दोगे, वहां पर गुणा कर दोगे, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब बात करते हैं स्पीड। अभी हमने जो देखा वो क्या था, वो था minute to degree, degree to minute conversion. अब बात करते हैं speed of minute hand and speed of hour hand. अभी जो स्पीड की बात मैं कर रहा हूं वो सिर्फ ये बात चल रही है यहाँ पर कि आवर हैंड और मिनट हैंड इस पूरे सर्कल के दौरान किस तरह से घूमते हैं, ठीक है। यहाँ पर इस सर्कल के दौरान किस तरह से घूमते हैं उसकी बात कर रहे हैं हम लोग। अब जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर हम इसको करने की कोशिश करें तो इस पूरे सर्कल के दौरान आपको पता होगा कि इस पूरे सर्कल में 60 मिनट होते हैं।
ठीक है, 60 मिनट होते हैं। इन 60 मिनट को कवर करने के लिए मिनट वाली सुई 60 मिनट ही चलती है, लेकिन इन 60 मिनट के दौरान वो कितने डिग्री तय करती है? 360 डिग्री, है ना। तो एक मिनट में कितना डिग्री तय करती है? 360 बटे 60, मतलब यहाँ पर आपको दिख जाएगा 6 डिग्री। तो इसका मतलब 6 डिग्री हर मिनट में पूरा कर रही है, और 6 डिग्री हर मिनट का मतलब होता है 6 डिग्री पर मिनट। तो speed of minute hand M H will be 6 degree पर मिनट। ये वाली बात समझ में आ गई होगी। अब इस पूरे सर्किल में फिर से देखें, इस पूरे सर्किल को तय करने में 12 घंटे लगते हैं, और 12 घंटे का मतलब कितना डिग्री? 360 डिग्री। इसी को हम कहना चाहें तो हम कह सकते हैं एक घंटा के लिए कितने की जरूरत होगी? 360 बटे बारह। तो यहाँ से हम कह सकते हैं एक घंटे के लिए 30 डिग्री की जरूरत होती है। समझ में आ गया? 12 घंटे में 360 डिग्री, तो एक घंटे में सुई 12 से 1 पर पहुँचती है और 12 से 1 के दौरान मिनट होते हैं 5 और डिग्री हो जाता है 30 डिग्री। तो एक घंटे में 30 डिग्री तय करते हैं, और एक घंटे का मतलब हम लिख सकते हैं 60 मिनट। तो 30 बटे 60 लिखना चाहेंगे इसको, तो यहाँ से आ जाएगा आपका वन बाई टू डिग्री यहाँ पर, है ना। अगर हम इसको एक मिनट के अकॉर्डिंग करना चाहेंगे तो आगे चलकर, ठीक है। अब जरा आगे देखिएगा, अब 60 में आ गया ये, तो एक मिनट में कितना हो जाएगा? 30 बटे 60, और यहाँ से क्या आ जाएगा? वन बाई टू डिग्री। तो जो स्पीड है वो यहाँ पर स्पीड क्या आ जाएगी? स्पीड आ जाएगी आपकी one by two degree speed of hour hand, one by two degree per minute. I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। अब इसको मैं आपको याद करा दूँ। देखिए दो ही स्पीड है, एक तो 6 डिग्री पर मिनट है और एक आधा डिग्री पर मिनट है, ठीक है। तो 6 डिग्री पर मिनट जो तेज चलता है, मिनट हैंड ज्यादा तेज चलता है तो उसकी मिनट हैंड की स्पीड हो गई, और आवर हैंड की स्पीड जो है वो कम होती है क्योंकि वो स्लो चलता है, one by two degree per minute यहाँ पर। तो ठीक है, तो one by two degree per minute और 6 डिग्री पर मिनट, ये वाली बात आपको समझ में आ जाएगी यहाँ से, आवर हैंड की स्पीड और मिनट हैंड की स्पीड क्या रहती है, ठीक है। और स्पीड का मतलब होता है हर मिनट में कितना चलते हैं, तो ये 6 डिग्री पर मिनट हो गया और ये हो गया आधा डिग्री पर मिनट। अब इस पर बेस थोड़ा सा हम आगे बात करते हैं। देखिए एक क्लॉक स्टार्ट हुई है नून, नून का मतलब 12 बजे एग्जैक्ट, और कितने बजे तक चलती है? 3:45 तक जा रही है। तो हम करेंगे क्या, यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरह से इस चीजों को कर सकते हैं। अच्छा स्पीड याद है आपको, स्पीड ऑफ आवर हैंड कितनी थी?
One by two degree per minute. इसका मतलब हर मिनट में आधा चल रही है, मतलब घंटे वाली सुई की स्पीड कितनी हो गई, मिनट की आधी, यस और नो, मिनट की आधी हो गई। तो जितने भी आपके टोटल मिनट होंगे उसका आधा कर लेंगे। तो आप अब जरा टोटल मिनट निकालने के लिए घड़ी देखो कहाँ से कहाँ तक गई है, टोटल टाइम निकाल लो। टोटल टाइम आपकी घड़ी जा रही है बारह से तीन पैंतालीस, तो बारह से तीन पैंतालीस के बीच में इसको हम लिख सकते हैं पंद्रह पैंतालीस, तो इनके बीच में गैप आ जाएगा तीन आवर प्लस पैंतालीस मिनट, ठीक है, यहाँ पर यही तो आएगा। अब इनमें देखिए तीन आवर, आवर मिनट निकाल लो, साठ प्लस पैंतालीस, और यहाँ आप कर लोगे तो ये आ जाएगा एक सौ अस्सी प्लस पैंतालीस, और यहाँ आ जाएगा आपका क्या दो सौ पच्चीस, यहाँ पर आ जाएंगे ये मिनट, ठीक है। तो अब आप स्पीड कैसे निकालोगे, मिनट की आधी ना, तो स्पीड ऑफ आवर हैंड निकालने के लिए या distance by hour hand, speed तो पता है अब आपको, अब यहां पर आपको निकालनी है डिस्टेंस, डिस्टेंस मतलब कितना चला है, ठीक है, angle turn by hour hand, तो एंगल कितना चला है मतलब डिस्टेंस निकालनी है। एंगल बाय आवर हैंड अगर आप निकालना चाहोगे तो टोटल मिनट का आधा ही तो चलेगा, क्योंकि मिनट की आधी तो स्पीड है। अब मिनट कितना आया है आपके पास, जरा देखो ध्यान से, दो सौ पच्चीस और उसका आधा कर दोगे तो आपका आ जाएगा एक सौ बारह पॉइंट फाइव, मतलब एक सौ बारह पॉइंट फाइव मतलब ये आप ऑप्शन। इसी को आप दूसरे तरह से भी कर सकते हो, कैसे, जरा ध्यान से देखो। एक घंटे का मतलब साठ मिनट, साठ मिनट मतलब एक घंटा, एक घंटे में चलती है तीस डिग्री, यस और नो, मिनट की आधी। घंटे कितने हुए हैं, तीन, तो टोटल टाइम जरा देखो, टोटल टाइम हुआ है तीन घंटे, तो तीन घंटे में कितना चलेगी, और पैंतालीस मिनट और, तो तीन, तीन घंटे और पैंतालीस मिनट था ना हमारे पास टाइम, तो एक घंटे में कितना, तीस, तो तीन इंटू तीस हो जाएगा, है ना। हर घंटे में साठ मिनट के आधे चलती है, तो एक घंटे की स्पीड हो गई तीस डिग्री पर मिनट, तो तीस यहां से कर लिया और इसका आधा कर लिया तब भी हो जाएगा। तो यहां से नब्बे और इसका आधा कितना हो जाएगा, बाईस पॉइंट पाँच, तो नब्बे और बाईस पॉइंट पाँच एक सौ बारह पॉइंट पाँच तक भी आ जाएगा। ऐसे भी कर सकते हो, और जरूरी नहीं है इसको ऐसे लिखो, ओरल भी कर सकते हो। देखो कैसे, ध्यान से, टोटल टाइम कितना हुआ है ध्यान से देखो। अब मेथड सीखने पे फोकस करो, हम सारे क्वेश्चन ऐसे ही ओरल कर पाएंगे। तो बारह से यहां तक जा रहे हो, हर घंटे चलती है तीस डिग्री, तो तीन घंटे हुए नब्बे और मिनट का आधा बाईस पॉइंट पांच, नब्बे और बाईस पॉइंट पांच मतलब एक सौ बारह पॉइंट पांच आंसर डी ऑप्शन। अब यहां से देखिए घड़ी कितने बजे स्टार्ट हुई, आठ बजे, और इसके बाद कितनी डिग्री चली है, एंगल बाय आवर हैंड, कहाँ दो बजे तक, तो चाहे तो टोटल मिनट बाय हाफ कर लो, तो आठ से बारह, आठ से बारह आपके हो जाएंगे चार घंटे, बारह से दो आपके और हो जाएंगे। इसी को आप लिख सकते हो चौदह, है ना, चौदह भी लिख सकते हो, तो छह घंटे हो गए ना टोटल, चार और दो घंटे। तो यहाँ पर आठ से लेकर यहाँ तक आ गए टोटल टाइम सिक्स आवर, ठीक है। और आप सभी को पता है एक घंटे में कितना चलती है, साठ मिनट में मिनट की आधी ना, घंटे वाली सुई मिनट की आधी चलेगी, मतलब चलेगी वो तीस डिग्री। तो यहाँ पर एक घंटे में तीस डिग्री, तो छह घंटे में, तो एंगल बाय आवर एंड हो जाएगा सिक्स इंटू थर्टी बराबर हो जाएगा वन एट्टी डिग्री आंसर, ठीक है। इस तरह से भी कर सकते हैं, वरना दूसरा तरीका आप वैसे भी कर सकते हो जैसे आप चाह रहे हो। क्या से चाह रहे हो भाई, टोटल मिनट निकाल लो तब भी वही बात होगी, तब भी वही आएगा, छह घंटे में टोटल मिनट हो जाएंगे सिक्स इंटू सिक्सटी, और फिर आधा कर दोगे उसका तब भी एक सौ अस्सी ही आएगा, है ना। तो आपको समझ में आ गया, टोटल मिनट का हाफ कर लो या एक घंटे में तीस डिग्री, छह घंटे आ गए तो एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। चलिए तो इस लेक्चर के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट में मिलते हैं। Thank you, take care.